दोस्तों, एक एसपी साहब ट्रक ड्राइवर का भेष धर के एक होटल पे जाते हैं। वहाँ पर जाकर कमरे के लिए पूछते हैं। होटल वाले उन्हें पूछते हैं कि सिंगल चाहिए या डबल, तो वह कहते हैं कि थोड़ी देर मैं वेट करूँगा, अगर एक व्यक्ति अगर आ गया तो मैं डबल रूम लूँगा, नहीं तो मैं सिंगल लूँगा। ऐसा कहकर वो रिसेप्शन पर बैठ जाते हैं और वो एक ऐसी जगह चुनते हैं बैठने के लिए जहां से वो रिसेप्शन पे आने जाने वाले सभी व्यक्तियों को देख सके, लेकिन वो आसानी से किसी की निगाह ना पड़े। तभी थोड़ी देर हो जाती है और थोड़ी देर बाद एक महिला होटल के अंदर से निकलती है और एसपी साहब जैसी उस महिला को देखते हैं तो उनकी हवाइयाँ उड़ जाती हैं। इसके बाद वह महिला चली जाती है और एसपी साहब काउंटर पे जाके उनसे पूछते हैं कि ये महिला कौन है। तभी होटल वाले बताते हैं कि सर, हम इस तरह से अपने कस्टमर की डिटेल किसी को भी नहीं देते। तो एसपी साहब अपना I card निकालते हैं और होटल वालों के काउंटर पे रख देते हैं। उस I card को देखने के बाद होटल वालों की भी हवाइयाँ उड़ जाती हैं। आखिर क्या कहानी थी और कौन थी वह महिला जिसे देखकर एसपी साहब भौचक्के से रह गए थे? पूरी घटना की सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीतू सौरौत और आप लोग देख रहे हो Brain Demand चैनल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पेज को फॉलो करना ना भूलें। आज की ये घटना दिल्ली की है। देश की राजधानी दिल्ली में एक एसपी साहब रहा करते हैं, उनके साथ उनकी पत्नी रहती है और वो लोग बड़ी हंसी खुशी उसी घर के अंदर रहा करते हैं। एसपी साहब का एक दोस्त भी था जो पड़ोस में ही रहता था, बाकी एसपी साहब के घर पे और कोई नहीं था। धीरे धीरे इसी तरह से दिन कट रहे थे। एसपी साहब की जो पोस्टिंग थी वो यूपी के फर्रुखाबाद में होती है, तो एसपी साहब दो दो तीन तीन महीनों के लिए घर से बाहर रहा करते हैं। इधर जो उनकी पत्नी है वो बहुत ही खूबसूरत है और एक चंचल स्वभाव की है। अब इसी तरह से कुछ दिन और बीत जाते हैं। तभी उनका दोस्त जो उनके घर के पास रहा करता था वो एसपी साहब के पास फ़ोन करता है और उन्हें कुछ ऐसा बताता है जिसे सुनकर एसपी साहब के होश उड़ जाते हैं। वह बताता है कि तुम्हारी पत्नी के किसी व्यक्ति के साथ नाजायज़ संबंध हैं। कुछ दिनों पहले तो मुझे शक था, लेकिन अब मुझे पूरा यकीन हो गया है, इसकी मैंने पूरी तहकीकात कर ली है। इस बात को सुनकर एसपी साहब उससे पूछते हैं कि तुमने किस तरह की तहकीकात की है, तो वह व्यक्ति बताता है कि जिससे प्रेम करती है तुम्हारी पत्नी, उसे कभी-कभी तो जब पूरी रात ये रुकते हैं तो घर पे ही बुला लिया करती है, लेकिन कई बार ये होटल पे भी जाया करती है। तो एसपी साहब उस व्यक्ति से कहते हैं कि तुम ऐसा करना, मेरी पत्नी के ऊपर निगाह बनाए रखना और अब जब वह किसी दिन होटल जाए तो मुझे बता देना, और ये बात किसी को पता ना चले मोहल्ले में, कॉलोनी के अंदर। इस बात को एसपी साहब अपने दोस्त से कहते हैं तो उनका दोस्त निगाह रखता है। तभी एक शाम को वह व्यक्ति अपने दोस्त एसपी साहब के पास फ़ोन करता है और उन्हें बताता है कि आज तुम्हारी पत्नी उस होटल के अंदर गई है। होटल का एड्रेस दे दिया जाता है। तभी जो एसपी साहब है सीधा उस होटल पे आते हैं, ट्रक ड्राइवर का भेष धर के, और उसके बाद होटल पे कमरे के लिए पूछते हैं। होटल वाले कहते हैं कि आपको सिंगल चाहिए या डबल, तो वे बताते हैं कि कोई व्यक्ति मुझसे मिलने आ रहा है, अगर वो मेरे साथ रुकेगा तो मुझे डबल रूम चाहिएगा, वरना मैं सिंगल ही रूम लूँगा, तो थोड़ी देर में वेट करूँगा। होटल वाले उन्हें रिसेप्शन पर बैठने के लिए कहते हैं।
तो एसपी साहब एक ऐसी जगह चुनते हैं बैठने के लिए जहां से वो रिसेप्शन पे आने जाने वाले सभी व्यक्तियों को देख सकें, लेकिन वो किसी को आसानी से निगाह नहीं पड़े। तो थोड़ी देर वहां बैठे रहते हैं, तभी वह देखते हैं कि उनकी पत्नी सज धवज कर उस होटल के अंदर से निकल रही है। और जैसे ही वो रिसेप्शन को क्रॉस करती है तो एसपी साहब हक्के बक्के से रह जाते हैं और सोचते हैं कि इस पत्नी ने जो मुझे रोज़ फ़ोन पे वादे किया करती थी, कस्में खाया करती थी कि मैं तुम्हारी हूँ और तुम्हारे सिवा किसी और की नहीं हो सकती, वह इस होटल से निकल रही है। अब इसके बाद दोस्तों उसकी पत्नी जैसी वहाँ से चली जाती है तो एसपी साहब खड़े होकर रिसेप्शन पर जाते हैं और रिसेप्शन वालों से पूछते हैं कि जो महिला गई है इसकी डिटेल आप मुझे दे सकते हो। तो होटल वाले मना करते हैं, कहते हैं कि हम अपने कस्टमर की इस तरह की डिटेल किसी भी व्यक्ति को नहीं दे सकते। तभी एसपी साहब अपना I card निकालते हैं और होटल के काउंटर पे रख देते हैं। होटल वाले जैसे ही I card को देखते हैं तो वो एकदम से अलर्ट हो जाते हैं और कहते हैं कि हाँ साहब बिल्कुल दे सकते हैं। तो होटल वाले अपने कागज़ों के अंदर से उसकी डिटेल और उसका आधार कार्ड एसपी साहब को दे देते हैं। तभी एसपी साहब कहते हैं कि ये बताओ ये किसके साथ आई थी। तो उस व्यक्ति का भी आधार कार्ड और पूरी डिटेल एसपी साहब को मिल जाती है। वहीं पर एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था। एसपी साहब कहते हैं कि इसकी रिकॉर्डिंग मुझे अभी चाहिए मेरे फ़ोन पर। तो उसके बाद होटल वाले उसकी रिकॉर्डिंग भी उनके फ़ोन पर दे देते हैं। अब इन सभी चीज़ों को लेकर वह कहते हैं कि ये बात इन दोनों को पता ना चले, इस बात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है तुम्हें। ऐसा कहकर वो होटल वालों से सीधा अपने घर जाते हैं। वहाँ जाकर देखते हैं कि उनकी पत्नी घर के अंदर अच्छी सी साड़ी पहनकर और उनका वेट कर रही है। तभी वे घर के अंदर जाते हैं तो उन्हें देखते ही उनकी पत्नी एकदम हर्षोल्लास से भरकर उनके गले लिपट जाती है, कहती है कि कितने दिन हो गए हमें एक दूसरे से दूर हुए। तो इस बात को देखकर एसपी साहब और ज़्यादा हैरान हैं। वो सोचते हैं कि ये कैसी औरत है जो थोड़ी देर पहले इस तरह से थी और अब इस तरह से है। अब इसके बाद दोस्तों एसपी साहब साथ ही पड़े सोफे पर बैठते हैं और अपनी पत्नी को अपने साइड में बिठाते हैं और उससे पूछते हैं कि ये बताओ मेरे पीछे से चल क्या रहा है। इस बात को जैसी उसकी पत्नी सुनती है तो वो कहती है क्या चल रहा है, तुम मुझ पर शक कर रहे हो। एक तरह से नखरे के साथ वो इस वर्ड को बोलती है। और इसके बाद एसपी साहब उन दोनों की आईडी निकालकर उस टेबल पर रख देते हैं और उसके बाद जो फुटेज थी जिसको वो होटल से लाया था उस फुटेज को सामने मोबाइल में चलाकर उस काउंटर पर रख देते हैं। अब जैसे ही वो फुटेज उसकी पत्नी देखती है तो वो रोने लगती है और गिड़गिड़ाने लगती है, कहती है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, आप थे नहीं और मैं इससे दिल लगा बैठी। इसके बाद एसपी साहब कहते हैं कि अरे ऐसी कोई बात नहीं है, तुम पहले देखो ये तुम ही हो ना। तो उसकी पत्नी कहती है कि हाँ जी ये मैं ही हूँ और मैं ही उस होटल के अंदर गई थी। तभी एसपी साहब कहते हैं कि तुम ऐसा करो, जो तुम्हारा प्रेमी है जिसके साथ तुम उस होटल के अंदर जाती हो और मैंने सुना है तुम कभी-कभी उसको अपने घर पे भी बुलाया करती हो। तो पत्नी का जो मुंह है वो नीचे की तरफ हो जाता है और वो पूरी शर्मिंदा हो जाती है इस घटना से।
तो कहता है, अरे शर्मिंदा होने वाली कोई बात नहीं है, तुम ऐसा करो, उस प्रेमी को यहाँ पर बुलाओ और उससे कहो कि मैं घर पे नहीं हूँ और वो आज घर पे ही आ जाए। तो वह अपने प्रेमी के पास फ़ोन करती है और उसे बुलाती है, कहती है कि आज मेरे पति मेरे घर पे नहीं है और तुम घर पे ही आ जाओ। उसका जो प्रेमी था वो नोएडा किसी काम से गया था, किसी सामान को डिलीवर करने के लिए। वो सामान की डिलीवरी किया करता था, एक छोटा हाथी उसके पास था जिससे वो सामान की डिलीवरी किया करता था। तो वह कहता है कि अभी तो मैं नोएडा हूँ, दो तीन घंटे लग जाएंगे। तो वो कहती है कि ठीक है, दो तीन घंटे बाद ज़रूर से आ जाना। उसके बाद धीरे धीरे दो तीन घंटे बीत जाते हैं और जो उसका प्रेमी था वह उसके घर पर आ जाता है। वह आकर देखता है तो एसपी साहब और उसकी प्रेमिका दोनों एक साथ खड़े हुए थे। उन्हें देखकर उसकी हवाइयाँ गायब हो जाती हैं। वो एकदम से भौचक्का सा रह जाता है कि आखिर ये हुआ तो क्या हुआ। उसके बाद एसपी साहब कहते हैं कि आइए श्रीमान जी, आपकी ही देरी थी, और उसे बुलाकर सोफे पर बैठाते हैं और अपनी पत्नी से कहते हैं कि जाकर चाय बनाकर लाओ। उसकी पत्नी मायूस सी जाकर किचन में चाय बनाती है और उसके बाद एसपी साहब अपना फ़ोन निकालते हैं और फ़ोन निकालने के बाद एक वकील को बनाते हैं। इतनी ही देर में उसकी पत्नी चाय बनाकर वहाँ पे ला चुकी थी। तीन कप के अंदर चाय रखी हुई थी। तो एसपी साहब सभी से चाय पीने के लिए कहते हैं। तो जो प्रेमी था वह चाय नहीं पीता, वो सोचता है कि इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है, कहीं ऐसा ना हो ये चाय के अंदर जहर मिलाकर मुझे पिला दें और मेरी जान चली जाए। लेकिन तभी एसपी साहब कहते हैं कि श्रीमान जी आप चिंता मत करो, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो वह अपने कप को रखकर उसके कप को उठा लेता है और कहता है कि ये लो, जो चाय तुम्हारे लिए आई है उसे मैं पी लेता हूँ। अब इसके बाद सभी लोग चाय पी ही रहे थे, इतनी ही देर में वकील साहब आ जाते हैं और दो तीन जगह पर और एसपी साहब ने फ़ोन किया था। तो घर के अंदर कई कानूनी अधिकारी आ जाते हैं। उन सभी अधिकारियों के सामने एसपी साहब इस बात का खुलासा करते हैं कि मेरी पत्नी इस लड़के के साथ खुश है और मैं चाहता हूं कि ये मुझे तलाक देकर इस लड़के के साथ ही अपनी ज़िंदगी बिताने लगे। इस बात को जैसी उसकी पत्नी सुनती है तो सभी लोगों के सामने उसके पैरों में पड़ जाती है और गिड़गिड़ाने लगती है, कहती है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई और इस गलती की इतनी बड़ी सज़ा मत दो। अभी उनका कोई बच्चा भी नहीं था। तो एसपी साहब इस फैसले पर अटल रहते हैं और कहते हैं कि मैं जो फैसला कर चुका वो फैसला फाइनल है। इसके बाद उन सभी व्यक्तियों के सामने एसपी साहब और उसकी पत्नी का तलाक हो जाता है और उसके साथ जो लड़का था उसकी कोर्ट मैरिज करवा दी जाती है। कोर्ट मैरिज हो जाती है और उसके बाद जो एसपी साहब हैं वो अपनी पत्नी को और उसके प्रेमी को एक गाड़ी में बिठाकर उसके प्रेमी के घर भेज देते हैं। वह रोती हुई, चीखती चिल्लाती हुई चली जाती है, लेकिन एसपी साहब इस बात से खुश हैं। वो कहते हैं कि चलो अच्छा हुआ, बला टली। अब इसके बाद इसी तरह से कुछ दिन और बीत जाते हैं, एसपी साहब अकेले रहते हैं। फिर कुछ दिनों बाद एक अच्छी, सुंदर, सुशील और ईमानदार लड़की से उसकी दोबारा से शादी हो जाती है और एसपी साहब का घर अच्छी तरह से बच जाता है। उनकी पहली पत्नी अब अपने पति से परेशान है।
क्योंकि वह डिलीवरी किया करता है, ना ही घर का खर्च चलाता है और बहुत ही ज़्यादा उसे परेशान करता है, बार बार लड़ाई झगड़ा किया करता है। और जब वो एसपी साहब के साथ रहा करती थी तो वो अपने घर की रानी थी, लेकिन वहाँ पर वो नौकरानी बनकर रह रही है। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी जहाँ पे जैसे को तैसा मिला। एसपी साहब ने धैर्य रखते हुए अपना दिमाग चलाया और उसके बाद अपनी उस पत्नी से जो उसकी कभी थी ही नहीं, उससे छुटकारा मिल गया और दूसरी शादी करके अपना जीवन स्वर्ग बना लिया। और जो दूसरा लड़का था जो प्यार के चक्कर में ये सोच रहा था कि भाई प्यार कर लूँ, उसके गले एक आफत पड़ गई। और दूसरी ओर जो उसकी पत्नी थी वो पहले रानी थी और अब नौकरानी बनकर रह गई। दिन भर उसे ताने सुनने पड़ते हैं और वह लड़का जो उससे प्यार किया करता था वह भी उसे अब ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। तो इस कहानी के बारे में आप जो भी कहना चाहते हो अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, लोगों के साथ शेयर कर सकते हो। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।